चलो आज बनाते हैं इवनिंग में कुछ स्नैक्स। मैंने आलू उबाल के रख लिए थे दोपहर में ही, तो वो ठंडे हो चुके हैं। तो अच्छे से इसको मैश कर लेंगे, इसमें मोटा मोटा आलू नहीं रहना चाहिए। तो मैंने इसको अच्छे से मैश कर लिया और साइड में ही मैंने दो तीन घंटे पहले भिगा दिया था साबूदाना, वो भी बारीक वाला साबूदाना भिगाया था, मोटा वाला नहीं भिगाना है आपको। और ये डब्बे में मैंने इस तरीके से रख लिया था निकाल के। पानी उतना ही डालना है जितना ये सोक करे, उससे ज़्यादा पानी नहीं डालना है आपको। और अच्छे से इसको भी मैश कर लेंगे आलू में। और अच्छे से मिक्स करने के बाद हम इसमें ऐड कर देंगे यहाँ पे दो कटोरी के बराबर ब्रेड क्रम्स। ब्रेड के जो साइड्स होते हैं ना, मैं उसको इस तरीके से पीस के रख लेती हूँ फ्रिज में। और नमक ऐड किया, लाल मिर्च, हल्दी और धनिया पाउडर यहाँ पे डाल लेंगे एक डेढ़ चम्मच के बराबर। और भुना हुआ जीरे का पाउडर, चाट मसाला डालेंगे। और ऊपर से मैंने डाला है हरी मिर्ची, क्योंकि मुझे स्पाइसी पसंद है, घर में सभी स्पाइसी खाते हैं, तो हरी मिर्ची मैंने पेस्ट बना के डाल दी है दरदरी सी टाइप। और ऊपर से डाला है क्रंचीनेस के लिए मैंने यहाँ पे डाल दिया है चावल का थोड़ा सा आटा, मतलब छः सात चम्मच के बराबर डाला है, बहुत ज़्यादा भी नहीं डालना है और थोड़ा कम भी नहीं डालना है। और अच्छे से इसको ना मिक्स कर लेंगे, जिस तरीके से हम आटा गूंदते हैं ना, सेम वैसे ही बनाना है हमें। और डो मैंने यहाँ पे रेडी कर दिया। थोड़ा सा हम इसमें ऑयल लगा के इस तरीके से सेट करके रख देंगे। और आपको साथ साथ ही ना इसका जो भी पेड़े या जो भी शेप आपको देनी है इसकी, टिक्की टाइप या फिर वड़ा टाइप, आप जैसी मर्जी आप इसको शेप दे सकते हैं। तो मैं मैं इसकी ना टिक्की बना रही हूँ यहाँ पे गोल गोल, मुझे सबसे इजी यही लगता है। और अच्छे से ना तेल लगा के हाथों पे तब आपको बनाना है, ताकि जो साइड्स या कहीं से भी ना ये फटे नहीं। और इस तरीके से मैंने बना के रख लिया। और एक साइड में मैंने तेल रख दिया था गरम करने के लिए। तेल काफ़ी तेज़ गरम आपको करना है और हाई फ्लेम पे आपको इसको डालना है। और डालते टाइम आपको टिक्की को पाँच पाँच सेकंड का गैप रखना है, नहीं तो फट जाएगी। टिक्की को पलटने के लिए आपको कम से कम थर्टी सेकंड का वेट करना है, उसके बाद ही आपको करछी लगानी है। इस तरीके से मैं सारी ही टिक्की को बना लूँगी यहाँ पे एक एक बैच करके। मतलब एक ही बार में ना आपको कढ़ाई में ऐसे नहीं करना है, जितना तेल है उसके अकॉर्डिंग ही डालना है, बहुत ज़्यादा नहीं डालना है कि आपस में चिपक जाए, नहीं तो सारी टिक्की फट जाएंगी। और आप देख सकते हो प्लेटिंग कर दी है, हरी चटनी, लाल चटनी, इमली वाली मैंने इसमें सर्व कर दी है। और ये तोड़ के अंदर से तो एकदम सॉफ्ट रहेगी और बाहर से क्रंची। तो टेस्ट वाइज तो मुझे काफ़ी अच्छी लगी और मेरे हस्बैंड को भी बहुत पसंद आई। तो आप लोग भी बना के ट्राई करना और मुझे ज़रूर बताना कैसा बना। तो मिलते हैं मेरे नेक्स्ट ब्लॉग में, टिल then bye bye.